तो IT sector की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी इंफोसिस ने क्वार्टर टू के रिजल्ट जारी कर दिए हैं। कंपनी को 6,506 करोड़ का मुनाफा हुआ है, जबकि अनुमान 6,755 करोड़ रुपए का था। तो हर्षदा हमारे साथ जुड़ गई हैं, तो हर्षदा बताएं किस तरह के नतीजे रहे हैं।
नतीजे अच्छे हैं और कंपनी ने इनफैक्ट अपनी ईयर का गाइडेंस भी बढ़ा दिया है। नंबर्स पर मैं फटाफट से बता दूं आपको, 6516 करोड़ ये आंकड़ा कंपनी ने डिलीवर किया है, जहां पर अनुमान ऑफकोर्स थोड़े से बेहतर नंबर का था प्रॉफिट के फ्रंट पर, लेकिन डॉलर रेवेन्यू पर बाजार की नजर होती है। डॉलर रेवेन्यू आया 3.8% पर, अनुमान था 3.6% तक के डॉलर रेवेन्यू की, तो वहां पर भी एक आप कह सकते हैं इन लाइन विद एस्टिमेट ही है। कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू ग्रोथ 3.1% कंपनी ने डिलीवर की है, जहां पर एक्सपेक्टेशन नियरली 3% के आसपास का था। मार्जिन्स भी इन लाइन ही है, 21.1% पर 21.34% का अनुमान था। तो constant currency revenue growth, company की जो डॉलर रेवेन्यू ग्रोथ है और मार्जिन्स जो है वो एब्सोल्युटली इन लाइन आते हुए दिखाई दिए हैं। नतीजे आप कह सकते हैं अच्छे हैं, इससे बाजार को निराशा नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू बड़ी डील्स का वो आंकड़ा करीब करीब 2.4 बिलियन डॉलर के ऊपर निकलता हुआ दिखाई दिया है, वो भी एक पॉजिटिव है। लेकिन जो बड़ा पॉजिटिव है और जिस पर बाजार की ज्यादा नजर रहेगी वो है कंपनी का गाइडेंस। याद रखिएगा क्यू वन तक ये जो एफ वाई ट्वेंटी फाइव का गाइडेंस था, कंपनी ने 3 से 4% के बीच रेवेन्यू ग्रोथ का आकलन किया था, लेकिन अब कंपनी कह रही है इसे वो बढ़ा रहे हैं। ये हल्का सा ही बढ़ा है, बॉटम एंड 3.75% पर आ गया है जो पहले 3% था, और जो टॉप एंड है उसे भी आधे परसेंट से बढ़ाया गया है, यानी कि 3.75% से 4.5% के बीच की अब रेवेन्यू ग्रोथ की उम्मीद इस समय कंपनी कर रही है। ये गाइडेंस अच्छा है, पॉजिटिव है। दूसरी तरफ मार्जिन्स में कोई बदलाव नहीं, ये 20 से 22% के बीच बरकरार रहेंगे। ये इनफैक्ट कंपनी की तरफ से कमेंट्री आई है। तो मार्जिन गाइडेंस में कोई बदलाव नहीं, लेकिन रेवेन्यू गाइडेंस में बदलाव जरूर बनता दिखाई दिया है। इनफैक्ट सनी अग्रवाल हमारे साथ है, उनसे भी एक राय ले लेंगे। इस बीच विप्रो के भी नंबर्स आ रहे हैं, उस पर भी मैं एक क्विक टेक दे दूंगी। लेकिन सनी, एक तो गाइडेंस बढ़ना और बाकी सभी आंकड़े, कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू ग्रोथ, इनका dollar revenue growth and most importantly margins, उम्मीद पर खरा उतरना, क्या ये कल एक ड्राइवर रह सकता है बाजार के लिए, क्योंकि इस समय सख्त सपोर्ट की जरूरत है?
Yes, I think good afternoon and I think yes, काफी स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर रिपोर्ट किए इन्फोसिस ने। और on the top of that, जहां कहीं ना कहीं गाइडेंस का रिवीजन हमने देखा है, इससे सेकंड टाइम जहां हमने देखा था कि गाइडेंस का रिवीजन हुआ है। फर्स्ट क्वार्टर में भी कंपनी ने अपना गाइडेंस अपवर्ड रिवाइज किया था and now this is the second time जहां हम देखते हैं कि लोअर एंड का गाइडेंस थ्री टू तीन परसेंट के बढ़ा करके थ्री पॉइंट सेवन फाइव परसेंट किया है। I think don't be surprise कि post December again we may see one more round of uh, uh, increment as far as growth guidance is concerned. So I think uh, काफी a very robust set of number by Infosys, and I think uh, street should react positively. The stock should react positively in the trade tomorrow.
Stock में वैसे तेजी आ चुकी है। इनफैक्ट मैं उनके ब्रेकअप देख रही थी, बीएफएसआई में स्टेडी ग्रोथ है, हाईटेक में थोड़ा सा जो पेन था वो कम होता दिखाई दिया है, मैन्युफैक्चरिंग होपफुली आगे जाकर कंट्रीब्यूट करता हुआ दिखाई देगा। ये इन्फोसिस की बात हुई, लेकिन विप्रो के भी नंबर्स जो अभी अभी आ रहे हैं, पहले तो वन इज टू वन के बोनस को अप्रूवल दे दिया है, उसको लेकर एक पॉजिटिव जरूर है। कंपनी ने जो कहा है डॉलर रेवेन्यू ग्रोथ 1.3% पर इस पर्टिकुलर क्वार्टर में आई है, जहां पर अनुमान 1% का था, वो एक पॉजिटिव है। डॉलर रेवेन्यू ग्रोथ 2660 मिलियन डॉलर पर 2651 मिलियन डॉलर का अनुमान था, तो इंप्रूवमेंट जरूर देखने को मिली है। मार्जिन 16.8% के आए हैं विप्रो के, अनुमान 16.5% का था, तो हमारे उम्मीद से 30 बेसिस पॉइंट बीट है ये, और इबिटा में भी इजाफा बनता दिखाई दिया है। विप्रो के भी नंबर्स वैसे बुरे हैं नहीं, ऑफ कोर्स वो अगले क्वार्टर के लिए गाइडेंस कुछ ही देर में आंकड़ा आ जाएगा। आ, अच्छा वो मैं आपको बता दूं, IT revenue minus two to zero percent की अब रेंज कंपनी ने दी है, अनुमान minus point five to one point five के आसपास था, लेकिन अभी भी ये माइनस टू टू जीरो का गाइडेंस आ रहा है आईटी सर्विसेज के लिए थर्ड क्वार्टर के लिए, और रेवेन्यू ग्रोथ जो है वो करीब 2607 मिलियन डॉलर से 2660 मिलियन डॉलर के लिए है। वन इज टू वन का बोनस, ये क्वार्टर एक फेयर परफॉर्मेंस दिखाना, लेकिन गाइडेंस इतनी कुछ खास बेहतर नहीं हुई है। सनी, विप्रो कैसा लग रहा है?
Again, Wipro, I would like to remain neutral. I think work in progress है कहीं ना कहीं ये। अगर मैं चारों कंपनीज की बात करता हूँ, चारों दिग्गज कंपनी में तो देखकर तो लग रहा है कि इन्फोसिस के ही नतीजे सबसे अच्छे आए हैं। हालांकि जो डिमांड एनवायरनमेंट है उसके ऊपर एक बार कमेंट्री सुननी होगी इन्फोसिस और विप्रो की मैनेजमेंट से, जो कि आज इवनिंग में जब एनालिस्ट कॉल होगी वहां से हमें पता चलेगा।
हम्म, तो कुछ और डिटेल उस एनालिस्ट कॉल में उभर कर जरूर आएंगे, लेकिन अगर आप एक सरसरी नजर डालेंगे तो इन्फोसिस ने डेफिनेटली सरप्राइज किया है, और इन्फोसिस स्पेशली ये जो कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू ग्रोथ है पिछले क्वार्टर में भी इंडस्ट्री में बेस्ट थी, और इस क्वार्टर में भी अगर आप ध्यान दें विप्रो के सामने या फिर टीसीएस के सामने कांस्टेंट करेंसी में एक बेस्ट परफॉर्मर रहा है इन्फोसिस, तो थम्स अप इन्फी के लिए डेफिनेटली बनता हुआ दिखाई दे रहा है। Deepali, back to you.
शुक्रिया हर्षदा जी आपका और साथ ही हमारे गेस्ट का भी जिन्होंने पूरा एनालिसिस किया इन नतीजों का। चलिए बढ़ते हैं आगे और अब आपको दिखाते हैं CNBC Awaaz की एक्सक्लूसिव खबर। अब आपके प्रोविडेंट फंड पर हमेशा के लिए ज्यादा इंश्योरेंस कवर मिलेगा। CNBC Awaaz को मिली एक्सक्लूसिव जानकारी के मुताबिक श्रम मंत्रालय ने employee deposit linked insurance scheme के तहत एडिशनल बेनिफिट को हमेशा के लिए जारी रखने का फैसला लिया है। तो इसके क्या फायदे होंगे जानने के लिए अब सीधा जुड़ते हैं वरिष्ठ सहयोगी लक्ष्मण रॉय से। तो लक्ष्मण जी बताएं, क्या एक्सक्लूसिव जानकारी है आपके पास और ये जो नियमों में बदलाव किया गया है इससे जो ईपीएफओ के मेंबर्स हैं उन्हें कितना फायदा होगा?
देखिए, दरअसल अगर आपका पीएफ यानी प्रोविडेंट फंड कटता है, यानी आपकी सैलरी से पीएफ जाता है, आप ईपीएफओ के मेंबर हैं, तो आपके लिए अब इंश्योरेंस के का कवर जो है वो ज़्यादा हो जाएगा। ये कवर ज़्यादा दो मायने में होगा। पहली बात कि किसी भी कर्मचारी का या ईपीएफओ मेंबर का जो जिसका कंट्रीब्यूशन रेगुलर तौर पर होता रहा है, उसके सैलरी से पीएफ लगातार कटता रहा है, किसी दुर्घटनावश उसकी मृत्यु हो जाती है तो अधिकतम सात लाख रुपए तक का इंश्योरेंस मिलेगा। अब तक ये छः लाख रुपए तक का इंश्योरेंस था और ये जो सात लाख की रकम है उसका कैलकुलेशन आखिर के बारह महीने की सैलरी के आधार पर तय किया जाता है। लेकिन अगर सैलरी कम है तो जाहिर तौर पर रकम कम होगी, ये रकम न्यूनतम ढाई लाख रुपए होगी। इतना ही नहीं, बोनस की रकम भी अब ज़्यादा होगी। पहले बोनस जहां डेढ़ लाख रुपए होता था, अब वो एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये हो जाएगा। और ये सारी चीज़ें जो है सरकार ने हमेशा के लिए इस फैसला को लागू रखने का फैसला लिया है। हमेशा का मतलब ये है कि याद होगा कि जब कोविड का समय था उस वक्त सरकार ने 28 अप्रैल 2021 को डिसीजन लिया था और इसे तीन साल के लागू किया था। वो तीन साल की अवधि खत्म हो गई है, लेकिन अब सरकार ने पाया है कि ईपीएफओ के पास पर्याप्त फंड है, इस सुविधा को, एडिशनल बेनिफिट को हम लंबे समय के लिए जारी रख सकते हैं, तो इसको हमेशा के लिए जारी रखने का फैसला लिया गया है और जल्द नोटिफिकेशन जारी हो सकता है।
जी शुक्रिया लक्ष्मण जी इस पूरी जानकारी के लिए। तो एयरलाइंस में बम की अफवाह का सिलसिला आज भी जारी है। आज एयर इंडिया की पांच, इंडिगो की एक और विस्तारा की एक फ्लाइट में बम की झूठी खबर के चलते डिस्टरबेंस पैदा हुई। पिछले तीन दिन में दो दर्जन से ज्यादा फ्लाइट में बम की झूठी धमकी ने सरकार को एक्शन मोड में ला दिया है। डिटेल्स लेते हैं रोहन सिंह से। तो रोहन बताएं, आज तीसरे दिन भी आ, जो हॉक्स कॉल्स हैं वो मिलती रही हैं और सरकार क्या कुछ एक्शन लेने की तैयारी में है?
जी, कुल मिलाकर अगर हम पिछले तीन दिनों को हम कैलकुलेट कर लें कितने इस तरह के होक्स कॉल्स आए हैं, तो कुल मिला के 26 के करीब ऐसी अफवाहें आई हैं जिसकी वजह से हवाई यातायात काफ़ी हद तक प्रभावित हुआ है। आज कुल मिला के सात इस तरह की के होक्स कॉल्स आए हैं। अधिकतर जो इसमें इस तरह के कॉल्स थे वो सोशल मीडिया के थ्रू आए हैं। पांच एयर इंडिया, एक विस्तारा का जो फ्रैंकफर्ट से मुंबई आ रहा था उसमें एक सौ सैंतालीस यात्री थे, उनको निकाला गया और फिर बाद में जांच में कुछ नहीं पाया। और ठीक इस तरह से इंडिगो का इस्तानबुल से दिल्ली, वहां पे भी पूरी जांच की गई। दरअसल होता यह है कि जब भी इस तरह का एक कॉल आता है तो एक प्रोटोकॉल फॉलो किया जाता है और उस प्रोटोकॉल में भले ही ये एक होक्स कॉल हो, भले ही ये सोशल मीडिया के थ्रू आया हो, लेकिन पूरी एहतियात को बरता जाता है। और जब तमाम जांच की गई, बैगेजेस की जांच की गई, कुछ नहीं पाया गया। लेकिन अब सरकार इस पर काम कर रही है कि क्या हम इस तरह की सिचुएशन में कैसे इससे निपटा जाए, क्योंकि एंटी हाईजैकिंग को लेकर हमारे पास लॉ है, लेकिन इस तरह के होक्स कॉल को लेकर कैसे निपटा जाए। तो दो तीन बिंदुओं पर चर्चा हो रही है। कल भी मीटिंग हुई थी, आज भी मीटिंग हुई है, और जिन चीज़ों पर विचार हो रहा है कि एक कानून एंटी होक्स कॉल कानून बनाया जाए, इसके लिए अलग अलग मंत्रालयों की जरूरत पड़ेगी, उस पर काम हो रहा है फिलहाल। दूसरी तरफ ऐसे लोगों को जो पाए जाते हैं, कल्पित पाए जाते हैं, उनको कितने समय के लिए हम नो फ्लाई लिस्ट में डाल सकते हैं, इस पर काम हो रहा है। और आखिरकार कुछ जो खास रूट्स है, खासतौर पर कुछ इंटरनेशनल रूट्स हैं, वहां पर क्या एयर मार्शल्स की संख्या बढ़ाई जा सकती है, क्योंकि अधिकतर जो होक्स कॉल आते हैं वो तब आते हैं जब जो फ्लाइट है वो टेक ऑफ कर चुका होता है, तो वहां पे एयर मार्शल की मौजूदगी जो है सुरक्षा को सुनिश्चित कर पाएगी। तो इन चीजों पर विचार हो रहा है और आने वाले कुछ दिनों तक हम देखेंगे कि अलग अलग मंत्रालयों के बीच बैठक इसको लेकर होती रहेगी।
शुक्रिया रोहन इस खबर पर पूरा अपडेट देने के लिए। चलिए अब बात करते हैं सोने की, जिसकी चमक लगातार बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। आज एमसीएक्स पर गोल्ड ने रिकॉर्ड स्तर छुआ, छिहत्तर हजार नौ सौ अठहत्तर रुपए प्रति 10 ग्राम का हाई बनाकर वायदा बाजार में अपना दबदबा बनाया है। दूसरी ओर कॉमेक्स पर सत्ताईस सौ डॉलर प्रति औंस के उच्चतम स्तर पर कीमतें पहुंच चुकी हैं। खाड़ी देशों में जियोपॉलिटिकल संकट, अगले महीने यूएस में ब्याज दरों में कटौती की संभावना और आज जारी हो रही ईसीबी रेट में कटौती की उम्मीद से सोने को सपोर्ट मिला है। अब एक नजर डालते हैं बाजार के हाल पर। बजाज ऑटो की कमजोर कमेंट्री ने बाजार का मूड बिगाड़ दिया। बाजार लगातार तीसरे दिन गिरावट पर बंद हुआ। सेंसेक्स चार सौ पचानवे पॉइंट गिरा तो निफ्टी 221 पॉइंट फिसल कर बंद हुआ। मार्केट का पूरा हाल जानते हैं कंचन नौटियाल से। तो कंचन, आपसे जानना चाहेंगे किन शेयर्स में गिरावट रही और कहां तेजी दिखाई दी।
जी, अगर सेंसेक्स की बात करी जाए तो आज इसमें करीब करीब हमें फोर नाइन्टी फाइव पॉइंट्स की कमजोरी देखने को मिली थी। At the same time Nifty में भी करीब 220 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली। अब सीधा बात करते हैं स्टॉक्स के ऊपर। अगर निफ्टी के टॉप गेनर्स की बात करें तो इन्फोसिस आज करीब करीब तीन परसेंट की बढ़त के साथ, at the same time Tech Mahindra में ढाई परसेंट, पावर ग्रिड में डेढ़ परसेंट और एल एन टी में हमें करीब करीब एक परसेंट की आज बढ़त देखने को मिली। लूजिंग पॉकेट्स में आज निफ्टी में बजाज ऑटो सबसे पहले नंबर पर रहा, करीबन तेरह परसेंट की इसमें गिरावट थी। श्रीराम फाइनेंस चार परसेंट, एम एन एम साढ़े तीन परसेंट और नेस्ले इंडिया में भी करीबन साढ़े तीन परसेंट की एक गिरावट देखी गई। मिड कैप हंड्रेड में अगर बात करें गेनिंग साइड में तो एम्फेसिस सबसे पहले नंबर पे था, करीबन छह परसेंट की बढ़त के साथ आईओबी तीन परसेंट, आरवीएनएल दो परसेंट और केपीआई टेक में भी करीबन दो परसेंट का एक इजाफा देखने को मिला था। लूजिंग पॉकेट में ओबरा रियलिटी करीबन छह परसेंट, बीएसई लिमिटेड छह परसेंट, टाटा कम्युनिकेशन पांच परसेंट और गोदरेज में हमें दो परसेंट की एक कमजोरी देखने को मिली।
शुक्रिया कंचन मार्केट अपडेट के लिए। ऑटोमोबाइल दिग्गज हुंडई मोटर इंडिया का आईपीओ आज बंद हो गया। आईपीओ को उम्मीद के मुताबिक रिस्पांस नहीं मिला। आखिरी दिन में हुंडई मोटर इंडिया का आईपीओ ढाई गुना के करीब भरा। बीएसई एनएसई पर 22 अक्टूबर को इसकी लिस्टिंग होगी। आईपीओ का प्राइस बैंड अठारह सौ पैंसठ से 1960 प्रति शेयर है। वहीं इशू साइज की बात करें तो ये सत्ताईस हजार आठ सत्तर करोड़ है। आईपीओ के लिए कंपनी ने लॉट साइज सात शेयरों का सेट किया है। एक लॉट के लिए बोली लगाने के लिए निवेशकों को तेरह हजार सात सौ बीस रुपए का मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना होगा। वहीं अधिकतम चौदह लॉट या फिर अट्ठानवे शेयर के लिए ही बोली लगाई जा सकेगी। ये आईपीओ पूरी तरह से ओएफएस बेस्ड है। चलिए वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन खबरें अभी और भी हैं, आप देखते रहिए Awaaz Samachar। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। जेनजी जॉब मार्केट में अपनी धाक जमा रही है। स्नैपचैट को चलाने वाली स्नैप इंक और बीसीजी की नई रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें जेनजी की रिटेल स्पेंडिंग और बिहेवियर किस तरह से मार्केट को प्रभावित कर रहे हैं, इस पर स्टडी की गई है। तो क्या है डिटेल्स जानने के लिए सीधा चलते हैं हर्षिता सावंत के पास। तो हर्षिता जी बताएं इस रिपोर्ट की डिटेल्स क्या है।
जेन जी एक ऐसी कैटेगरी है जहां पर सबसे ज्यादा लोग भारत में हैं, यानी कि वो लोग जो इस समय 27 साल की उम्र से शायद 12 साल की उम्र के होंगे, इनको इग्नोर बिल्कुल नहीं कर सकते। अब आप देखिए, ये भारत का बाजार है जहां पर साइलेंट जनरेशन या फिर हम बूमर्स कहते हैं, उनकी आबादी लगभग 16 करोड़ के आसपास की है। उसके बाद जेनेक्स आता है, लगभग 24-25 करोड़ की आबादी। मिलेनियल्स 81 से 96 में पैदा हुए हुए 35 करोड़ की आबादी, और साथ ही 97 से 2012 के बीच जो जिन लोगों का जन्म हुआ है वो है जेनजी वाली कैटेगरी, और वो आंकड़ा सबसे ज्यादा है 37.7 करोड़ का। उसके बाद ऑफ कोर्स 2013 के बाद वाले बच्चे आते हैं, लेकिन इस कैटेगरी में सबसे ज्यादा आबादी इस समय भारत की है। Gen Z is ruling the population numbers. वहीं अगर आप गौर करिएगा, कंपैरेटिव देखिए, अमेरिका की आबादी से ज्यादा बड़ा है भारत का जेनजी का पूरा मार्केट या फिर जेनजी की आबादी, और जाहिर तौर पर इनका इनका जो योगदान है इकोनॉमी में वो बढ़ता दिखाई दे रहा है। वर्कफोर्स के लिहाज से इस समय यानी कि 2024 में आंकड़ा 25% तक का हिस्सा है इनका वर्कफोर्स में, लेकिन 2030 तक ये 36% तक आएगा और अगले 10 सालों में यानी कि 35 आते आते यही जेनजी 47% जॉब मार्केट का हिस्सा बनता हुआ दिखाई देगा। जाहिर तौर पर इनकी जो स्पेंडिंग पावर है वो भी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। पूरा बाजार इन्हीं के मुट्ठी में है। मौजूदा आंकड़े हैं कि 2 लाख करोड़ की टोटल कंजम्पशन में इस समय जेनजीज का 43% का शेयर है या फिर योगदान है। 2030 तक ये मार्केट पूरा 2.9 लाख करोड़ तक पहुंचेगा और जेनजीज का हिस्सा 1.4 लाख करोड़ का रहेगा, और अगले 10 सालों की बात की जाए तो 50% मार्केट इनका होगा, जहां पर टोटल कंजम्पशन 4 लाख करोड़ तक बढ़ने के आसार हैं और जेनजी लगभग 2 लाख करोड़ तक का खर्च करता हुआ दिखाई देगा। सवाल यह है कि अगर पूरा बाजार इनकी मुट्ठी में है तो खर्च कहां पर सबसे ज्यादा हो रहा है? तो अलग-अलग कैटेगरी सामने हैं। फैशन एंड लाइफस्टाइल मार्केट जो करीब 100 टू 110 बिलियन डॉलर का है, उसमें Gen Z 45 to 50 billion dollar का खर्च करता है, यानी कि 47% of the market. Travel and vacation market 160 से 180 बिलियन डॉलर का जेनजी का हिस्सा 47% का है। ऐसा ही ब्यूटी एंड पर्सनल केयर का मार्केट है, हालांकि ये मार्केट छोटा है, 15 से सिर्फ 20 बिलियन डॉलर तक का, लेकिन जेनजी वहां पर करीब करीब 44% तक का टोटल कंजम्पशन कर रहा है। पैकेज फूड और एफएमबी मार्केट में भी 70 से 75 बिलियन डॉलर वाले मार्केट में 45% यानी कि 30 से 35 बिलियन डॉलर जेनजी ही कंज्यूम करता है और consumer tech and device market में भी ये 45% पर आंकड़ा आ रहा है। लेकिन यही नहीं, आप देखिएगा बाहर खाना हो, होम डिलीवरी हो, उसमें भी जेनजी आगे है। नियरली 48% जो कंजम्पशन हो रहा है वो जेनजी के कहने या फिर जेनजी के पैसे खर्च करने पर हो रहा है और ओटीटी सेगमेंट में भी वो आंकड़ा 48% का है। तो ये एक चीज जाहिर है कि जेनजी इस समय सबसे ज्यादा आबादी वाली जनरेशन इस समय भारत में है और उसको कोई भी इस समय इग्नोर नहीं कर सकता।
जी बहुत बहुत शुक्रिया हर्षदा जी इस पूरी जानकारी के लिए, खासतौर पर जो ये इंटरेस्टिंग रिपोर्ट सामने आई है उसकी हाइलाइट्स दर्शकों को बताने के लिए। चलिए अब आपको बताते हैं आज के कंज्यूमर अड्डा के टॉपिक के बारे में। इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स की चर्चा आजकल काफी हो रही है। क्या ये पिल्स महिलाओं की सेहत के लिए खतरनाक है? जानने के लिए जरूर देखिए आज का कंज्यूमर अड्डा शाम पांच बजकर सत्तावन मिनट पर। तो चलिए अब राजनीतिक खबरें आपको बताते हैं। हरियाणा में लगातार तीसरी बार बीजेपी की सरकार बन गई है। नायब सिंह सैनी ने दूसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है। पंचकुला में हुए शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा गृहमंत्री अमित शाह और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा समेत कई बड़े केंद्रीय मंत्री शामिल हुए। शपथ ग्रहण समारोह में एनडीए का शक्ति प्रदर्शन भी देखने को मिला। समारोह में अठारह राज्यों के सीएम और डिप्टी सीएम भी शामिल हुए। मुख्यमंत्री सैनी के साथ तेरह मंत्रियों ने शपथ ली, जिनमें सबसे ज्यादा पांच चेहरे ओबीसी वर्ग से हैं। जाट, ब्राह्मण और एससी वर्ग से दो दो मंत्री बनाए गए हैं। इसके अलावा पंजाबी, राजपूत और वैश्य बिरादरी से एक एक मंत्री बनाया गया है। तो चलिए अब आपको बताते हैं आज के आवाज अड्डा के टॉपिक के बारे में। बीजेपी और एनडीए के शक्ति प्रदर्शन के क्या है सियासी मायने, और आज आवाज अड्डा में इसी पर ही होगी बड़ी चर्चा शाम सात बजकर सत्तावन मिनट पर।